वेलकम टू कॉम्टिशन कम्यूटी एंड माइम इस दिनेश पांडे नमस्कार सब दोस्तों को और आज हम लोग फिर आपके सामने उपस्तित हैं एंपी प्हसी के क्रैस को ब करके और मैं आप सब्ब्रकार एकम इसके ड्सों सब्यक्ड़ा के और आज की सिंदेट करें रहा हूं और सेनिकयर कोपशों एकम उसको टॉपुडिक करेंगे देखे इसमें अंगेन विदू यह जूपूइब आएक आजतां मीजन कीन सेबी के लावा आपको Close Market Sales Magazine कौन कौन से इंडिया में więc तरफ इससिक तरफ वर्ल्ड में कौन कौन से famous stock exchange और किसस görव करते हैं उसको ले करके आज अद क्लास करेंगे बहुत चोटा टॉपिक ज्यादा इसमें से कोषना नहीं है कि old jade तो इसका पहले गठन कभवा वह बताता हूं उसके बाद भारत में कौन कौन से स्टॉक एक्षेंज बताता हूं और वर्ल्ड लैवल पर विश्व इस तर पर कौन से famous famous stock exchange है उन सबके नाम बता हूँगा मैं ज्यादा डीप नहीं जाएगा इसी कारण इसको सिर्फ याद कीजेगा और इसको देखेगा ठीक है clear उससे ज्यादा question नहीं आने वाला क्योंकि देखो आपका जो MPPSC में जो नॉमिस का syllabus उसने इंक्लूट किया है एक तो ज्यादा है नहीं उसमें कुछ ठीक गिन चून करके पांच-छे टोपिक उसने इंक्लूट किया है और उसमें से भी question आना है तो एक या दो question आना है maximum मगर क्या होता है कभी कभी कि एक दो question भी अगर हम छोड़ देते हैं तो बाद में जब result आता है तो हमको बहुत नुकसान देलना पड़ता है हमें यह नहीं पता चलता है कि यह question हम चोड़ दिया है तो होता है कि उसी के कारण आपका selection ना हुआ हो ठीक तो इसी कारण किसी भी subject को ले करके चाहे वो चोटा हो चाहे वो बड़ा हो उसको neglect नहीं करना है अगर उसमें topic भी include है तो आपको एक topic भी study करनी है ठीक है clear इसी कारण मैं बहुत छोटी चीजे ले करके हो बहुत ही कम content मतब content थोड़ा ले करके ताकि जो काम-काम का content है हमारा उसी को ले करके मैं आप लोग को class ले रहा हूं मैं ठीक है clear तो चले start करते हैं से भी ठीक तो पहले तो इसका नाम याद रखो इसका नाम क्या है security exchange board of India से भी ठीक security exchange board of India clear अब से भी का गठन भारती प्रतिभूती एवं विनीमय बोट का गठन किया गया था 12 अप्रेल 1988 को 12 अप्रेल 1988 को इसका गठन किया गया केवल एक समान ने भारत सरकाद और इसका गठन कर दिया गया मगर 1992 में olmze ранवी में मैं 1992 में इसे कानूनी अधिकार दिया गया 1992 में से भी को कानूनी अधिकार दिया गया और एक व्यध्यानिक संस्था बनाया गया ठीक सेवी को बनाने का मुख्युदेश यह था कि जितने भी निवेशक हैं उनको सुरक्षा पदान करना शेयर मार्केट को कंट्रोल करना शेयर मार्केट में जो फ्रॉड होते हैं जो घपला होता है जो घुटाला होता है उनको रोकना और और सेयर मार्केट के ल ना हो उनको किसी प्रकार का वहाँ पर लॉस ना हो तो निवेशकों की सुरक्षा करना यह सेभी का मुख ही काम था धीरे धीरे जब इसको वैधानिक दर्जा दिया गया सेभी को सेभी का गठन किया गया 12 अप्रिल 1988 को और इसे संसेत के तहट कानूनी अधिकार यह वैधानिक दर्जा दिया गया नाइनटी नाइनटी तू में एक सेभी का हैट कौर्टर है आपका कहां मुंबई में है और अभी वर्तमान में इसकी पहली महिला द्यक्ष बनी है प माधवी पूरी बूच इसकी पहली महला ड्यक्ष बनी है। यह सेवी पहले पूर्णकालिक सदती थी। इन्होंने इम्दाबाद से क्या किया हुआ है। यह से效 bene कि तो एप और अभी हिन kamera है क्या B養त ऑपते हैं। क्या बोलते हैं इसको पहली महला आध्याक कॉन माध्वी पूरी बूच माधोरि नहीं है माधवी पूरी बूच इनका पूरा नाम तो सेबी की पहली महिला ध्यक्ष बनी है यह और हूसकर कोशन पूछदे आपसे यहां ठीक तो यहां से 3 question कैसे बन जाएंगे पहला सेभी का headquarter मुख्याले मुंबई दूसरा सेभी का गठन कब हुआ यह पूछ सकता है 12 प्रेल 1988 तीसरा अभी हाली में किसे सेभी का ध्यक्ष बनाये गए यह पूछ सकता है तो सेभी का ध्यक्ष बनाये किसको माधभी पूरी बूच को clear बस इतना याद रखना है और इसका कारे क्या होगा कि केवल शेयर मार्केट को कंट्रोल करना निवेशकों को सुरक्षा पदान करना किसका सेवी का काम है clear ठीक ओके देखो ठीक इसके बाद इसका उद्देश तो मैं आपको बता दिया उद्देश क क्या होगा इसका कि निवेशकों को सुरक्षा देना है वramarket को कंट्रोल नियंतरन करना तो निवेशकों को सुरक्षा पदान करना और शेयर मार्केट को कंट्रोल करना ये सेवी का क्या है काम है ठीक भारत में लकार् twe epsilon इस टॉक एक्षेंज की संख्या 24 है इस टॉक एक्षेंज तो सबसे पहले क्या होता है इस टॉक एक्षेंज यह जानो तो इस टॉक एक्षेंज एक तरीके से क्या है दुकान है एक तरीके का एक दुकान है यह एक ऐसा दुकान है एक ऐसा शौप है जहां पर शेयर को खरीदा यहां पर शेयरों को खरीदा जाता है और उनको भी जाता है तो जिसको खरीदा नागरिक कोई आम नागरिक किसी कंपनी में अपना हिस्सा ले सकता है तो कंपनी में हिस्सेदारी के लिए क्या बना है शेर बना है एक तरीके का पत्र होता है एक तो share से किसी company में भागिदारी सुनिचित करने का एक तरीका है ये इसी को खरीदने और बेचने की जगह होती है उसी को कहा जाता है stock exchange क्या कहा जाता है stock exchange तो भारत में total वर्तमान में वर्तमान में नहीं बोलेंगे 2007 तक 2007 तक stock exchange की संख्या 24 थी कितनी थी 24 2007 में क्या किया गया कि सौराष्ट stock exchange सौराष्ट stock exchange है इस पे फ्रॉड हुआ तो cbi जाज के बाद जब इसमें फ्रॉड का clear relation हुआ तो यहां से उसको इसकी सदस्यसा को क्या कर दिया गया हटा दिया गया तो अभी वर्तमान में कितने पूछा कितने भरत में इस टॉक एक्षेंज है तो अभी थी 24 नहीं 2007 में सौराष्ट stock exchange की मानता रद कर दी गई तो वर्तमान में कितने हो गए 23 हो गए है यह कभी नहीं पूछेगा कौन सा स्टॉक एक्षेंगे कभी नहीं आने वाला कोश्चन क्योंकि यह सिविल सर्विस है और एकोनोमिक्स में आपका सिलेबस ज्यादा नहीं है इसी कारण उतना डीपो नहीं जाने वाला क्लियर तो कितने इसके बाद भारत के प्रमुक शेयर बजार तो मैंने अभी आपको कहा कि भारत में टोटल कितने स्टॉक एक्षेंगे वर्तमान में 23 कितने हैं 23 है कलर ज्यादा लाइट हो गया है यह ठीक है ठीक तो वर्तमान में कितने स्टॉक एक्षेंगें तीक है ना ओके कौन-कौन से हैं तो जितने सहर्वेक तो लेए मुंबवी फिक्राइड नवर दो कईटर ले ले सेपीस की 9u award पेट निवक्षण भी दिया हो मैं बैंगँलोर स्टैक्चेंज तो एक्षेंज कोईमबटूर स्टैक्चेंज कोई बत्राइग करते हैं सहरो के नाम का सबसें पुराना stock exchange है Bombay Stock Exchange दूसरा आप กा National Stock Exchange यह सबसें बड़ा Stock Exchange थीक और तीसरा आपका OT C e e l यह आपका Private संस्था का नीजी छेतर का सबसें बड़ा Stock Exchange है ठीक है ओके तो Bombay Stock Exchange सबसें पुराना Stock Exchange हो गया National Stock Exchange NSE ये भारत का सबसे बड़ा Stock Exchange हो गया और OTCEL ये भारत का नीजी छेतर का सबसे बड़ा Stock Exchange हो गया ठीक है clear तो इतने Stock Exchange main main है बाकी उनके काम वाम यही है कि वहाँ से share को खहिदा जाता है और share को बेचा जाता है बस इससे अधा इसको बारे में आपको नहीं जानना है clear main अगर और ज्यादा डीप गया तो आपको पूछ सकता है विस इस्तर पर प्रमुक प्रमुक स्टाउक एक्चेंज और वो किस देश से बिलॉंग करते हैं वो पूछ सकता है ठीक है यहें आपका नूय-उयर्क का उसके बार निक्की निक्की टोकियो ठीक डी जोंस न्य उयर्क निक्की टोकियो मिटडेक्स, फ्रंकफेट जर्मनी का मिटडेक्स कहाँँख precisamente हांंग स्टेंह हांंग का ठीक उसके बार सी मैक्स C-Max आपका Singapore C-Max Singapore का तेन Taiwan State Thailand Kospi Korea D-Jones New York Nikki Tokyo Middex Germany Hong Seng Hong Kong C-Max C-Max, C-Singapore Tain, Taiwan State, Thailand Kospi, Korea ठीक, ओके इसके बाद आजाएगा Brovespa Brovespa, Brazil Brovespa कहाँ का है Brazil का है ठीक, उसके बाद IPS Mexico IPS, Mexico का है उसके बाद Shanghai ये चीन फिर उसके बाद A-S-E Australia Stock Exchange Australia का आजाएगा फिर उसके बाद S-N-P तो S-N-P आजाएगा तुम्हारा Canada का आजाएगा S-N-P Canada का आजाएगा ठीक उसके बाद F-T-S-E 100 F-T-S-E 100 आजाएगा London का कहा का जाएगा London का आजाएगा ठीक है ये कुछ famous famous stock exchange है D-Jones New York का यहीं पर आजाएगा Nusdok Nusdok आपका America USA ठीक D-Jones New York Nusdok America Nikky Tokyo Nikky Tokyo ठीक Nikky किसका Tokyo का आजाएगा SET Thailand Tain Taiwan TikTok ठीक Mib Bitte Italy Mib Italy का जाएगा ठीक है न Nom Microsoft किसका है Italy का है Mib Decks jesteśmy मिब टेल अलग है और Midwest eks SUV Mib Del GREEN इटली अब स्कारी कि समस्रीक्षन क्याविकी वृत्न के दिसके पारीच कुर्थ नियुक्त पर और इस पाई जाएगा जाुइगा कुमा स्क निकाड़क्रश को और फिर संग्याप았습니다 S&P कनाड़ा हो गया FTSE 100 यह जाएगा आपका लंदन FTSE 100 लंदन चल देगा और उसके बाद लास्ट में आपका एक हो जाएगा कौन सा A.S.E. और उसके बाद लास्ट है आपका संगाई स्टॉक एक्चेंज यह चल देगा चीन यह कौशन बनेगा कि इन में से कोई एक ठुक देदेगा और बोल देगा यह कौन से कंट्री से बिलौगा या किस देश का स्टॉक एक्चेंज है यहां से कौशन ज्यादा हाट नहीं इंडिया कि गठान 12 आप्रेल 1988 मछें 1992 विधानिक अदिकार दीए गया ह तुक उसके बाद मुख्याल सत्व अपका मुंबई यह बहित मं में इसकी अध्यक्ष्स कोन है वत्मान में नहीं में पूरी भूछ अ हां। और अ कॉर्श कर नहीं पूर्य। अंदिए proceeding के लिए रूट रेगुलिशन बनाना ठीक है उसके बाद आज इसका उदेश होगे भारत में इस टॉक एक्षेंज तो भारत में टोटल एप दा प्रेजेंट 23 स्टॉक एक्षेंज है इवाद, OTC, EEL प्राइवेट चेतर का सबसे बड़ा स्टॉक एक्षेंज एक्षेंज अब आज विस्विस्टर पर तो विस्विस्टर पर स्टॉक एक्षेंज कौन-कौन से हो जाएंगे पहला आपका डी जोन्स न्यॉ-एर्क नस्डाक अमेरिका निक्की टोकियो निक्की टोक्यो, सेट, थाइलेंड, टेन, टाइवान, कोस्पी, कोरिया, सिमेक्स, सिंगापूर, मिड्डेक्स, जर्मनी, मिप्टेल, और आपका इटली, ठिक, S&P, कनाडा, ठिक, ब्रोविस्पा, ब्राजिल, उसके बाद, FTSE, हंड्रेट, लंदन, ASE, ऑस्ट्रेलिया, और संगाई, चीन, क्लियर, इससे ज्यादा डीप कोश्चन, नहीं जाने वाला आपके सेवी के चैप्टर से, क्योंकि कुछ ही नहीं ना, इसमें, क्या पुछेगा, कितना डीप जाएगा, और वैसी भी उत्रे कोश्चन, इसमें से आने हैं नहीं, तो यह इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपका किसका, एक बार रिपीट करों फिर से, कि आप लोग को याद नहीं हु, हुआ होगा तो एक बार रिपीट करता हूं फिर से, ठीक, ओके, लास बार और उसके बार चौस को स्खातम करेंगे हैं आपन, तो एक सब्सक्राइब पूरी बूच विस्टर पर कौन-कौन से इक्षेंज आजाएंगे तुम्हारे क्या पर तो कंपनी में भागिदारी बनाने का एक तरीका होता है ठीक क्लियर विस्टर में कौन-कौन से स्टॉक एक्षेंज है तो एक बार रिपीट कर रहा हूं लास्ट डी जोन्स नियॉर्क नस्डॉक अमेरिका निक्की टोकियो कोस्पी कोरिया सैट थाइलेंड टेन ताइवान ठीक तेन ताइवान सीमेक्स सिंगापूर ब्रोएसपा ब्राजिल एस एंड पी कनाड़ा एस एंड पी कनाड़ा एप्टी एस ए हंड्रेट कहां लंदन मिड़ेक जर्मनी और मिब टैल कहां इटली क्लियर एस ए एस ए औस्टिलिया स्टॉक एक्षेंज और संगही वाला चीन य पूर्शन है आपका सेवी का ठीक है इससे अदा आपको सेवी में कुछ नहींआ पड़ना है ओके ठीक है तो civil यह टॉपिक आपका खताम अच्छे से इसको रट लीजिएगा यहीं से कोशचन आएंगे अगर आएंगे तो क्लियर वरना इससे बाहर कोश्यन नहीं जाने वाला ठीक है ओके अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट कीजिए ठीक और क्या बोलते हैं इसको अच्छे से स्टेडी कीजिए ठीक है चलिए नमस्कार थैंक्यू जैहिन